Lankan का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Lankan का अर्थ होता है श्रीलंका या उसके लोगों से संबंधित या उससे संबंधित, यानी कि श्रीलंका से संबंधित या श्रीलंका का या श्रीलंका के लोगों से संबंधित कोई चीज़ होती है तो उसे हम Lankan कहते हैं। यानी कि जैसे इंडिया से संबंधित कुछ भी होता है तो उसे हम इंडियन कहते हैं, उसी तरीके से लंका से या श्रीलंका से संबंधित कुछ भी होता है तो उसे Lankan कहा जाता है। और श्रीलंका जो है दक्षिण एशिया में हिंद महासागर के उत्तरी भाग में स्थित एक द्वीपीय देश है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि दो स्वतंत्र श्रीलंकाई निगरानी समूह कहीं अधिक महत्वपूर्ण थे, तो आप कहेंगे two independent Sri Lankan monitoring groups were far more critical. Two independent Sri Lankan monitoring groups were far more critical. या अगर आप ये कहना चाहें कि लेकिन उसने श्रीलंका सरकार से जिम्मेदारी को कम करने का भी आह्वान किया, तो आप कहेंगे but he also called on the Sri Lankan government to act responsibly.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।